नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल TECH STARK ARJUN में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप photoshop के सहायता से एक दीपावली के शुभकामना का पोस्टर का डिजाइन आप कैसे बना सकते हैं और इस सारे इमेज का आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप पोस्ट भी कर सकते हैं और इस पूरे डिजाइन का PSD फाइल भी आपको लिंक में मिल जाएगा, आप वहां से चाहें इसको ईजिली रूप से डाउनलोड करके आप अपने में बना सकते हैं। लेकिन एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप सभी से ज़रूर होगा कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे इस चैनल को Subscribe जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी न करते हुए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं।
चलिए दोस्तों, आ गए हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। सबसे पहले हम आपको बता दें कि आज का जो डिज़ाइन रहने वाला है दोस्तों, वो डिज़ाइन हम दीपावली के शुभकामना के ऊपर बनाने वाले हैं। कुछ इसी तरीके का डिज़ाइन हमारा रहने वाला है कि ऐसा डिज़ाइन आप खुद से अपने photoshop से कैसे तैयार कर सकते हैं, फिर इसको आप अपने मोबाइल के द्वारा व्हाट्सएप पे, फेसबुक वगैरह पे या फिर किसी भी सोशल मीडिया पे कैसे इसको पोस्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक नया हम पेज बना लेते हैं। तो कंट्रोल एन को हम प्रेस करेंगे, हमारे सामने नया पेज का ये ऑप्शन हमारे सामने खुल जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम इस साइज को इंच में कर लेते हैं। यहाँ पे इंच में करने के बाद में कोई सा भी एक साइज हम ले लेते हैं। चरखुट्टा साइज है हमारा, तो 24 और नीचे में 24 कर देते हैं। रेगुलेशन हम 72 ही रहने देंगे। यहाँ पे हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में अब हम क्या करते हैं दोस्तों कि सबसे पहले हमारा एक बैकग्राउंड चाहिए होगा, एक बैकग्राउंड हमको चाहिए। तो सबसे पहले हम हम आपको बता दें कि बैकग्राउंड आप गूगल से भी लोड कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हम पहले से ही बैकग्राउंड वगैरह सब डाउनलोड करके रखे हुए हैं। यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं। जो जो चीज़ इसमें लगने वाला है वो सारा चीज़ हम आपको PSD के माध्यम से लिंक में दे देंगे, आप वहाँ से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं दोस्तों बहुत ही आसानी से। और उसके बाद अपना बदलाव आप खुद से भी कर सकते हैं। इस बैकग्राउंड को हम इस वाले पेज पे ड्रॉ कर देते हैं। ड्रॉ करने के बाद में कुछ हल्का बैकग्राउंड हमारा रहने वाला है। यहाँ पे हम इसको पूरे को हम फिल कर देंगे। फिल करने के बाद में अब हम क्या करेंगे कि हमारी मर्जी है हम इसमें बॉर्डर दें या ना दें। हम बॉर्डर भी दे सकते हैं और बॉर्डर भी नहीं दे सकते हैं। तो हम बॉर्डर नहीं देने वाले हैं। तो यहाँ पे हम टेक्स्ट को सेलेक्ट किए। टेक्स्ट सेलेक्ट करने के बाद में अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम टाइप कर लेते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं आप सभी देशवासियों, यहाँ पे हम इतना हम टाइप कर लिए दोस्तों। टाइप करने के बाद में हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। ये जो टेक्स्ट है दोस्तों ये राज फॉन्ट के अंतर्गत आता है, मतलब राज फॉन्ट के अंदर ही ये सारा फॉन्ट आता है। बहुत सारा फॉन्ट आपको मिल जाएगा वहाँ पे। राज फॉन्ट अगर आपको डाउनलोड नहीं करने आता है तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। यहाँ पे इसी टेक्स्ट को हम अल्ट के द्वारा कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद टी को प्रेस करके पूरे टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हम अपना दूसरा टेक्स्ट लिखते हैं दीपावली।
यहाँ पे कर दिए। अब इस टेक्स्ट को हम बदलते हैं, यहाँ से इस टेक्स्ट को थोड़ा सा बोल्ड में हम कर लेते हैं। तो बोल्ड टेक्स्ट हमारा यही है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको हम कुछ इतना बड़ा हम कर लेते हैं। आपको जितना रखना होगा आप अपने हिसाब से इसको रख लीजिएगा। रखने के बाद में अब हम क्या करते हैं कि दीपावली हमारा हो गया, अब यहाँ पे हार्दिक शुभकामना हमको डालना है। तो दोस्तों हम लोग photoshop चलाते हैं तो photoshop में बहुत अच्छा से आप टेक्स्ट को कुछ ज़्यादा बहुत मेहनत लगेगा तब जाके कोई टेक्स्ट बढ़िया बनेगा। तो हम सिंपली क्या किए हुए हैं, यहाँ पे हार्दिक शुभकामना का एक टेक्स्ट हम गूगल से डाउनलोड कर लिए हुए हैं। यहाँ पे आप भी सर्च कीजिएगा हार्दिक शुभकामना, तो यहाँ पे आपको बहुत सारा मिल जाएगा। अब सिंपली हम इस, इस पेज को हम यहाँ पे अपने नए वाले पेज पे रखते हैं, इसको बड़ा करते हैं और इसको हम छोटा कर लेते हैं पेज के हिसाब से। अब ये आ गया। अब इस टेक्स्ट को हम डायरेक्ट कैसे डालेंगे, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस पूरे टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करते हैं। यहाँ से मैजिक टूल्स पे हम जाते हैं, इस पूरे टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करेंगे। एक बार सेलेक्ट कर लिए, अब दूसरा हमको सेलेक्ट करना है तो हम क्या करेंगे, शिफ्ट को दबाए रखेंगे। यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए, फिर शिफ्ट को दबाए हुए यहाँ पे सेलेक्ट कर दिए और यहाँ पे सेलेक्ट कर दिए, और ये वाला नहीं हुआ है, यहाँ भी हम सेलेक्ट कर लेंगे। अब देख लेंगे कि पूरा सिलेक्शन हमारा हो गया हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, कीपैड में कंट्रोल एक्स को हम प्रेस करेंगे और अल्ट को प्रेस करके तीन बार हम एल को दबाएंगे, एल एल एल, तो ये सदा के लिए डिलीट हो जाएगा जो हमारा बचा हुआ से अवशेष था। अब इसको कंट्रोल एक्स किए थे हम, कंट्रोल भी करके हम पेस्ट कर देंगे, यह हमारा टेक्स्ट पूरा आ जाएगा। यहाँ पे कुछ इस तरीके से हम बैठा देंगे, जहाँ भी आपको रखना होगा, जितना बड़ा छोटा आपको रखना होगा आप अपने हिसाब से। उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, नीचे अगर हमको दुकान का नाम लिखना है या फिर खुद का नाम लिखना है या फिर कोई किसी कंपनी या किसी ब्रांडिंग का नाम लिखना है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक कॉलम छोड़ देते हैं कि आप यहाँ पे टेक्स्ट बना सकते हैं, उसके अंदर आप रख सकते हैं। अब हम क्या करते हैं कि हमको इसमें कलर को ऐड करना है। कलर हम पहले ऊपर से ही शुरुआत करेंगे क्योंकि ऊपर में हमारा जो टेक्स्ट लिखा हुआ है, सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लिए, यहाँ पे गए कलर ओवरले में गए। ओवरले में जाने के बाद में अब हम क्या करेंगे, इसको मैजेंटा कलर कर लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से कर लिए, ओके कर दिए। यहाँ पे थोड़ा स्ट्रोक देना होगा, हम दे देंगे थोड़ा सा, यहाँ पे व्हाइट को बढ़ा देंगे। बढ़ाने के बाद में अब हमारा बारी आता है दीपावली पे। तो दीपावली को, को किस तरीके का टेक्स्ट आप बनाना चाहते हैं, चाहे सिंपल या फिर आप चाहें तो इसमें दीपक वगैरह बैकग्राउंड करके आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो उसको कैसे कीजिएगा, मैं पहले से ही गूगल से एक इमेज को डाउनलोड करके रख लिया हूँ। यहाँ पे मैं आपको वो इमेज ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे ओपन हो गया। इसी इमेज को हमको इस टेक्स्ट के अंदर डालना है। तो आज मैं आपको दो तरीका बताऊंगा कि इस टेक्स्ट में किस तरीके से आप इमेज को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहला मैं तरीका बताता हूँ, इसको आप अच्छे से समझ लीजिए, कहीं भी अप्लाई कीजिएगा, बहुत अच्छा चीज़ है। यहाँ पे हम इसको ड्रॉ कर देंगे किसी भी इमेज को। हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। यहाँ पे हम आएंगे और इस टेक्स्ट के हिसाब से दोस्तों, इस टेक्स्ट के हिसाब से हमको इस इमेज को एडजस्ट करना है इसके पीछे से, कि आप इसके पीछे मतलब कौन सा बैकग्राउंड रहना दे रहे हैं। यहाँ पे हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में अब हम क्या करेंगे दोस्तों, मान लीजिए कि इतना टेक्स्ट हम इसके अंदर डालने वाले हैं और इसको आप नीचे कर लीजिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करेंगे, इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और ये इमेज हमारा नीचे ही रहना चाहिए। इस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट किए, सेलेक्ट करने के बाद में अब हम जाएंगे इरेजर पर। इरेजर पे गए, यहाँ पे कहीं पे भी टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे, ओके कर देंगे। अब हमारा ये टेक्स्ट ये अलग एक लेयर बन गया है। यहाँ पे आप टेक्स्ट वगैरह लिखिएगा तो इस टेक्स्ट इसके अंदर जाएगा नहीं, क्योंकि हम एक इसको लेयर बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे कि डब्लू से, यहाँ से डब्लू को प्रेस करके आप मैजिक इमेज, मैजिक टूल्स पे आ जाइएगा। यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं पूरे दीपावली टेक्स्ट को, सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद अब हम मूव टूल पर आते हैं। पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लिए, मूव टूल पर आए और नीचे वाला जो एरिया है, जो बैकग्राउंड है, लेयर थ्री हमारा, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद में अब हम क्या करेंगे, जाएंगे यहाँ पे इमेज वाले पे। अब इसको हम कर लेंगे कंट्रोल एक्स और कंट्रोल भी कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा ये दीपावली का टेक्स्ट हमारा बन के तैयार हो गया है कुछ इस तरीके से। और ये बैकग्राउंड वाला जो चीज़ है ये देख सकते हैं यहाँ पे ही कट गया है इसके अंदर से। तो एक तो ये तरीका है कि है कि आप दीपावली का टेक्स्ट मतलब कैसे आप इसको बना सकते हैं। दूसरा एक तरीका है दोस्तों कि जैसे आपको इस दीपावली के टेक्स्ट के अंदर अपना इमेज ऐड करना है, इस इमेज को, तो ये इमेज हमारा गूगल में ओपन है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे एडिट वाले ऑप्शन पे गए और डिफाइन पैटर्न, यहाँ पे डिफाइन पैटर्न पे हम क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे। अब हम आएंगे इसमें और दीपावली में लाना है, हम जो सेव किए हैं यहाँ पे पैटर्न ओवरले पे, इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते यहाँ पे एरो वाले निशान पे सबसे नीचे देखेंगे दोस्तों, हमारा ये दीपावली का टेक्स्ट हम सेलेक्ट जो किए थे वो आ गया है। अब यहाँ से ये इस वाले पॉइंट से आप इसको एडजस्ट एडजस्टमेंट कर सकते हैं, किस तरीके से आपको कहाँ पे रखना है टेक्स्ट। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पे स्ट्रोक हम देते हैं दोस्तों, स्ट्रोक हम वाइट दे दिए, यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा देंगे। अब हम स्ट्रोक वाइट दिए हैं लेकिन हमारा ये टेक्स्ट दिख नहीं रहा है, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, आउटर ग्लो पर गए। आउटर ग्लो पर जाने के बाद थोड़ा सा ब्लैक कलर का हम इसमें रख देंगे और इसको, इसको थोड़ा सा बढ़ा लिए, यहाँ पे नॉर्मल कर लिए और कुछ इस तरीके से हम टेक्स्ट में पीछे से लगा दिए ताकि हमारा दीपावली टेक्स्ट जो है दिखना चालू हो जाए।
ये देख सकते हैं, इसको आप और अच्छे से समय देकर बना लीजिएगा। यहाँ पे हम क्या करते हैं कि इसको आप और स्ट्रोक वगैरह दीजिएगा तो यहाँ पे ये पूरा देख सकते हैं दोस्तों, ये बड़ा होगा तो और दिखना चालू हो जाएगा। अब इस टेक्स्ट में हम क्या करते हैं, इस वाले लेयर में हम ग्रेडियंट में जाते हैं। ग्रेडियंट में जाने के बाद हम यहाँ पे गए, क्लिक किए और यहाँ से थोड़ा सा कत्थक टाइप का कलर इस वाले कॉलम में ले लेंगे और इस ऊपर वाले कलर में भी हम कत्थक कलर ले लेंगे। ये दोनों कलर सेम होना चाहिए लगभग। यहाँ पे हम इस बीच वाले में रेड कलर को हम ऐड कर दिए। देख सकते हैं ये हमारा कुछ इस तरीके से हमारा ये चीज़ दिखना चालू हो गया। अब यहाँ पे हम स्ट्रोक ले लेते हैं दोस्तों। स्ट्रोक कुछ इस तरीके से हम आगे की तरफ बढ़ा देते हैं, यहाँ पे बढ़ा दिए। अब हम क्या करते हैं, इसी टेक्स्ट को हम थोड़ा सा थ्री में बनाएंगे तो उसके लिए अल्ट का सहारा लेंगे। अल्ट से हम क्या करेंगे, इसका एक और कॉपी बना लिए। कॉपी बनाने के बाद में हम यहाँ पे कलर पे, कलर वाले ऑप्शन में माने लेयर स्टाइल में चले गए। यहाँ से हम कलर ओवरले पे गए। जाने के बाद में हम यहाँ पे वाइट बैकग्राउंड कर देंगे। इसके बाद में स्ट्रोक में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा स्लेटिया कलर को हम रख लेते हैं, थोड़ा सा ब्लैक इस स्ट्रोक को कम कर देते हैं, ओके कर देंगे। फिर उसके बाद में अब हम जाएंगे फिल्टर में, ब्लर में, मोशन ब्लर में। यहाँ पे कुछ इस तरीके से अगर ज़्यादा होगा ये वाला डिस्टेंस तो इसको आप कम कर दीजिएगा, क्योंकि साइज हमारे बैनर का छोटा है, मोबाइल के साइज का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके पीछे हम लगा दिए तो ये हमारा कितना अट्रैक्टिव दिखने लग गया। अब यहाँ पे अगर आपको बबल एंड इम्बोस इसमें अगर इस टेक्स्ट में अगर देना होगा दोस्तों कुछ और ज़्यादा बढ़िया बनाने के लिए, तो यहाँ पे भी हम दे देंगे आगे बढ़ा के, और यहाँ पे भी थोड़ा सा हम इसको ऐसे कर लेंगे। और इस एंगल को हम सेट करेंगे 135, नीचे वाले को 65, और यहाँ से हम इस ब्लैक कलर को यहाँ से कम कर देते हैं। कम करने के बाद में ये जो वाइट कलर है यहाँ पे आप थोड़ा सा गुलाबी कलर का ले लीजिए, तो ये टेक्स्ट आपका और बीजोड़ दिखने लगेगा। देख सकते हैं हमारा टेक्स्ट थोड़ा आ गया दिखने। फिर उसके बाद में इसमें भी हम बबल एंड इम्बोस कर देते हैं ताकि हमारा जो टेक्स्ट है वो अच्छे से दिखने लगे। तो इसको हम क्या करते हैं, 135 हमारा पैंसठ पर सेव है, इसको हम थोड़ा सा आगे की तरफ कुछ ऐसे ले लेते हैं। ब्लैक कलर को थोड़ा सा कम कर देंगे थोड़ा ज़्यादा दिखने के लिए। यहाँ पे हम ओके कर दिए। अब यहाँ पे जो टेक्स्ट था, अब उसके बाद तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसको हम यहाँ पे जो टेक्स्ट था हमारा, जो मेरे ही चैनल का नाम था, अगर आप चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको photoshop से किसी भी तरह का जानकारी चाहिए होगा तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं उसका हल निकालूंगा दोस्तों। आपको जो भी चीज़ नहीं समझ में आएगा तो पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं। आपका जो दुकान का नाम रहेगा, आप अपने दुकान का नाम लिख लीजिएगा। ये सारा कुछ PSD file में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से चाहें तो इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं दोस्तों।
यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका कलर हम यहाँ से पहले वाइट कर देते हैं। इसको कुछ इस तरीके से हम वाइट कर देंगे, इसको एडजस्ट कर देंगे ताकि आपको माने पता चले। उसके बाद में आप यहाँ पे यूट्यूब का लोगो वगैरह भी लगा सकते हैं। उसके बाद में हम इमेज को ऐड किए थे, तो उस इमेज को हमको कैसे ऐड करना है, यहाँ पे रेक्टेंगल टूल्स पे गए। टूल्स पे जाने के बाद में ये पूरा एरिया देख लीजिएगा। यहाँ से जो खाली स्पेस बचा हुआ है हमारा, इसको आप थोड़ा सा यहाँ तक एडजस्ट कर लीजिएगा, जितना थोड़ा बड़ा हो पाए, आपको जितना बड़ा रखना है उस हिसाब से। इसको हम छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा ऐसे। छोटा करने के बाद में अब हम क्या करते हैं दोस्तों, इसमें हम इमेज को ऐड करते हैं। तो लेकिन जब भी आप यू को प्रेस कीजिएगा, यू को प्रेस करते वक्त देखिएगा कि ये वाला एरिया नहीं, हमारा ये चरखुट्टा वाला एरिया हमारा सेलेक्ट रहना चाहिए। ये सेलेक्ट रहेगा और यहाँ से ये क्रॉस वाला निशान हमारा रहेगा, कलर कोई सा भी रहेगा चल जाएगा, लेकिन इमेज ऐड करते वक्त वैसा चाहिए। तो एक इमेज है हमारा, हमारा ही हम शकल है एक आदमी, तो उसी का इमेज है। तो इसको पहले हम निकालते हैं, इमेज कहाँ है। इमेज हमारा जैसे कि ये इस इमेज को हमको ऐड करना है, तो यहाँ से हम इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद में अब हम क्या करेंगे, इस वाले रेक्टेंगल टूल्स वाले पे हम पेस्ट कर देंगे, इसी को सेलेक्ट करके। उसके बाद में हम इसके अंदर डाल, डालने के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल अल्ट और जी को प्रेस करेंगे, ये इमेज हमारा इस शेप में हमारा आ जाएगा। यहाँ से कुछ इस तरीके से हम इमेज को एडजस्ट कर लेंगे जितना आपको रखना होगा। अब उसके बाद में हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस शेप, शेप टू में हम स्ट्रोक दे देते हैं ताकि हमारा ये और अच्छा दिखना चालू हो जाए। यहाँ पे हम इसको ग्रेडियंट में जाते हैं। ग्रेडियंट में जाने के बाद में यहाँ पे सतरंगिया कलर ले ले रहे हैं। उसके बाद में कुछ इस तरीके से बढ़ा दिए। बढ़ाने के बाद में लाइनर पे जगह और यहाँ पे रिफ्लेक्टेड कर दिए। करने के बाद में ये एरिया हमारा खाली लग रहा है, तो इसके लिए भी एक इमेज हम डाउनलोड किए हुए हैं। इस वाले इमेज को पीएनजी को हम यहाँ पे जाके बैठा देते हैं दोस्तों। यहाँ पे इस वाले इमेज को हम यहाँ पे आके बैठा दिए। आपको जितना बड़ा और छोटा रखना होगा आप अपने हिसाब से इसको रख लीजिएगा। और इसको कम करने के लिए आप कीपैड में कोई सा भी नंबर प्रेस कीजिएगा तो ये कम हो जाएगा। कुछ इस तरीके से हमारा ये पूरा डिजाइन हमारा फाइनल हो जाएगा। उसके बाद में अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इस पूरे चीज़ को हम सेव करेंगे। तो शिफ्ट कंट्रोल से हम सेव करेंगे। सेव करने के बाद यहाँ पे हम मोड को जी जे पी ई जी में हम रख लेंगे और जहाँ भी आपको सेव करना हो करके आप अपने मोबाइल में इसको कहीं पे भी भेज सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि मेरे इस वीडियो में आपको कुछ समझ आया होगा। अगर एक भी जानकारी अगर आपको कुछ नया लगा होगा या फिर एक भी जानकारी अगर आपके काम का होगा तो मेरे इस चैनल को Subscribe जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए देखते रहिएगा TECH STARK ARJUN। मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।